आपकी इज्जत बहुत बढ़ेगी। वास्तुशास्त्र के Golden Rules. किसी से भी महत्वपूर्ण बात करनी हो तो ये हमेशा ध्यान रखिए कि बैठकर बात करें, खड़े खड़े बात करने से सफलता में बाधा आ सकती है। संभव हो तो दूसरों से महत्वपूर्ण बातें करते समय अपना फेस, अपना चेहरा यानी अपना मुंह यथासंभव नॉर्थ और ईस्ट में रखना चाहिए। इससे आपकी बात वजनदार रहेगी। समय की इज्जत करें, यानी टाइम के एकदम पंक्चुअल रहें, इससे समय आपको तार देगा। बार बार दिन में 20 बार सॉरी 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 बोलकर अपने आप को गलतियों का पुलिंदा नहीं बनाना चाहिए। सीधे और कंधे ऊंचे करके चलना चाहिए तथा लोगों की आंखों में आंखें डालकर बात करनी चाहिए। अपने स्वाभिमान को समझना चाहिए। खुद की इज्जत करना सीखें। आप यूनिक हैं। मैं भला किस खेत की मूली हूँ, ऐसे शब्दों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। दूसरों की प्रशंसा करने में कंजूसी ना करें। प्रशंसा करने से लोग आपकी मन ही मन में बहुत इज्जत करेंगे। सूर्य को प्रतिदिन तांबे के कलश में जल अर्पित करना चाहिए, इससे आपको मान प्रतिष्ठा बहुत मिलेगी। अपने ड्राइंग रूम में या लिविंग रूम में जो ईस्ट की दीवार होती है, पूर्व की दीवार, उस पे एक सन गॉड का सिंबल लगाना चाहिए। यह भी आपकी प्रतिष्ठा में बहुत वृद्धि करेगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं फिर एक नेक्स्ट वीडियो में। और मेरी एक नई किताब वास्तु निर्माण अभी आई है, जिसमें मैंने 30-35 साल का अनुभव भी दिया है और कुछ रेमेडीज भी दी है। आप चाहें तो अमेजन से इसको मंगा सकते हैं, वास्तु निर्माण।